जहिन चात्रों मैं इशार रहमत competition community के इस question air program में आप सभी का स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप अपनी प्रतियोगी परिच्छाओं की निरंतरता बिलकुल बरकरार रखें और साथ में एक युद्धिस तर पे तैयारी कर रहें और ये नाम सुनके थोड़ा confusion आया होगा दिमाग में थोड़ा confuse हुए होगे तो confuse नहीं होना है आसानी से समझते हैं जो question session program यूटूब में चल रहा है हफते में चार दिन subject wise, topic wise वो वैसा ही चलते रहेगा उसी पे ही आधारित है आपका question air program जो की सिर्फ और सिप मिलेगा हमार हमारे competition community के mobile app में और competition community के website में अब इसको access करने का तरीका भी समझाता हूँ लेकिन उससे पहले याद रखना है इसके फायदे क्या है इसमें आपके performance नजर आएंगे वो कुछ इस प्रकार से होंगे देखे कि जो बच्चा पूरे हफते 4 दिन अच्छा perform करता और first rank में आता है तो याद रखेगा उस बच्चे को monthly current magazine जो है current magazine जो monthly होती है हमारी आती है competition community की वो मिलेगा free of cost ठीक है ebook reader के माध्यम से उसके बाद यहाँ देखे कि जो बच्चा अगर पूरे महिने भर में perform करता है तो उसको 5 test series जो की आगे आने वाले prelims के लिए competition community में हो रही है तो आगर 5 questions सहीं बनाता है तो उसे 2 star मिलेंगे जो बच्चा 7 questions सहीं बनाता है तो उटीस को 3 सहीं बनाता है तो उसको 4р जो बच्चा 10 के 10 questions बनाता है तो उसे 5 star मिलेंगे इसी के according ही आपका measurement सारह होगा नन उसके बाद आप का result release किया जाएगा ठीक है और याद रखना है चात्रो कि अगर mobile app download करने के माध्यम से किसी प्रकार से समस्य होगी तो आप question session program में यहां देख सकते हैं question session program के नीचे में description box में आपका mobile app का link दिया हुआ उसे click करेंगे then आप google store में जाएंगे google store में download करना होगा उसे और download करने के पस्चाद आपका क्या होगा उसमें login करना होगा और login करने के पस्चाद आप देखेंगे कि सामने में आपको question year program दिखाई देगा अब जो है आपके लिए challenge आता है आप 10 में से 10 question अगर सहीं बनाते हैं और आपका अगर आप perform करते हैं तो आपको website में आप दिखे जाएंगे आपका नाम शो करेगा उसमें ठीक है जहिंचातरों मईशा रहमत competition community के इस question session program में आप सभी का स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि इसी प्रकार आप अपनी प्रतियोगी परिच्छाओं की निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखें और साथ में एक उद्धिस तर पे तैयारी कर रहे हैं मेजर ध्यान चन जी के बारे में जिनके नाम से 29 अगस्त को हमेशा हर साल खेल रतन पुरुसकार दिया जाता है तो वो क्यों दिया जाता है इसका आशाय इसपस्ट करते हूए उनकी विचारधाराओं को हम समझेंगे और अपनी प्रतियोगी परिच्छाओं से रिलेट करे हम यहां बैठे हैं पढ़ाई कर रहे हमारा सबसे पहला उद्देश होना चीए कि हमें administrative service पाना है मतलब पाना है तो उस उद्देश से इनकी विचारधाराओं को समझते हैं यहां देख सकते हैं आप मेजर ध्यान चन जी दिखाई दे रहे हैं आपको और जो है यह कहते हैं कि यह मेरे देश की जिम्मेदारी नहीं मुझे आगे बढ़ने के बढ़ने लिखाया हुआ है माफी चाओंगा यहां आगे बढ़ाने की यहां लिखाया है कि यह मेरे देश की जिम्मेदारी नहीं है मुझे आगे बढ़ाने की यह मेरी जिम्मेदारी है अपने देश को आगे टॉपिक क्या है तो यहां देख सकते हैं छात्रों आप कि प्राचीन भारत का इतिहाज भारत का इतिहाज हमारे विश्य है प्राचीनあの na बहुत सारे टॉपिक्स हमने पढ़ें इससे पहले देखा और साथ वहन देखने के पस्चात कि भारत में जो हां विदेशी आकरमन किये और उसकी नीती भी बताई गई कि आपका हमारी परंपराओं से जो रिलेट करके हम सिक्वेंस बना रहे हैं तो एक अप्रोच दिया गया था आप लोगों को कि अप्रोच दो है इस प्रकार से रखना है जो पच्चा पहली बार है भारत हमारा विशा है आज का मतलब टॉपिक है और गुप्त प्रियेड हम पढ़ने वाले हैं यह पार्ट वन रहेगा तीन पार्ट आएंगे इसमें टोटल दस राजाओं के बारे में पढ़ेंगे पार्ट वन में पांच राजा पढ़ेंगे फिर उसके बाद पार्ट टू में पांच राजा पढ़ेंगे दैन उसके बाद इनका प्रशाशन पढ़ेंगे फिर उसके एक बर समझाता हूं कि इतिहास जानने के मुख्य तीन इस्त्रोथ होते हैं पहला इस्त्रोथ होता है आपका साहित्तिक इस्त्रोथ पहला होता है पुरा तत्विक इस्त्रोथ दूसरा इस्त्रोथ होता है आपका साहित्तिक इस्त्रोथ और तीसरा होता है आपका विदेशी य आजवन्स देखे उसमें जो है कभी पुरातत्वीक खोदाई से साक्षप्राप्त होते थे। और कुछ में जो है साहतिक इस्तरोथ भी मिलते थे। लेकिन यहाँ इस गुप्त काल से प्रस्ण पूछने का कारण यह है कि यहाँ तीनों इतिहास जानने के स्त्रोथ जो है हमारे सहेत्ति की स्त्रोथ, पुरा तत्वी की स्त्रोथ और आपका विदेशी यात्रों का यात्रवित्रांत। सारे स्त्रोट जो है आपको गुप्त कालीन साक्षि के रूप में प्राप्त होते हैं हमें और याद रखना है यहीं से प्रस्न उठाता है साथ में राजाओं ने क्या क्या किया है और क्या क्या आपके इनके मतलब उपलब्धियां रही है उन सब सारी चीजों से प्रस्न पू कैसे रहा है कि KP जैसवाल जो है वह कहते हैं कि गुप्त लोग जथे वो जाठ थे ठीक है समझने योग्य बस बाते बता रहा हूं यह मतरीलेट कर देना कि नियराच को जो है जाठ है सीर पॉसिप मैं कहना चाह रहा हूँ कि आपका उस छेत्र में इस प्रकार की बोली बोली जाती है हारियाना पंजाव वाले छेत्र में ठीक है डाक्टर राय चोधरी जो है वो ब्राम्वन कहते थे और छटरी कहते थे संकर गौर सरी आपका गौरी संकर ओजा ठीक है गौर संकर निकल गया था गौरी संकर ओजा ठीक है तो इसे याद रखना है ये प्रस्न पूछे जा चुके है ठीक है तो इस प्रकार के तत्ति हमें और मैं बार-बार बोलता हूँ जितने content आपको मिलेंगे सारे one-liner facts रहेंगे और जो है आपके परिच्छे उपयोगी परिच्छे के दिश्टी कोन से बहुत ही महतुपूर है तो साथ में इसे भी याद रखना है और साथ में questions भी करना है तो smart study based जो quick reason format में जो session चल रहा है उसे proper way पर करते जाएए आपकी निरंतरत और आपकी तैयारी बरकरार रहेगी ठीक है और जो बच्चा नया है अब है subscribe करो ठीक है उसके बाद है जनकारी के स्त्रोथ अब देखो ये सबसे मुख्य अगर कहा जाए जहां से प्रस्ण पूछा जाता है तो ये आपका जानकारी के स्त्रोथ से पूछा जाता है अब ये नहीं बुलेगा कि गुप्त काल में जानकारी के स्त्रोथ कौन से है सीधा लेखक पूछेगा और उसके राइटर के बारे में लेखक पूछेगा और कौन सी रचना है उसके बारे में पूछ देगा में जानकारी मिलती है गुप्त राजुवंस की अब इन दोनों से क्यों मिल री सर बोलोगे कि सर इल लोक तो है कोई बोर रहे जाठ है कोई च्छत्री है कोई ब्रह्मन बोल तो फिर जैन अब्रोध कहां से आ गए गुप्तों ने सभी को समान रूप से संरक्षन दिया है जिस उसके बाद विशाखदत की देवी चंद्र गुप्तम इनकी एक और बुख है विशाखदत की देवी चंद्र गुप्तम यह तो राजा और रानी की कहानी है लेकिन इनकी और एक बूख है जिसका नाम है मुद्र राक्षस तो मुद्र राक्षस में भी जानकारी मिलती है त कहां लिखा गया है तो यह विशागदत की है समझ लेना है ठीक यहां मिटाल देता हूं और यह ऐसे क्लियर कर देता हूं इसको यहां इसका तो विशागदत की कौन-कौन सी बुख है आपका देवी चंद्र गुपतम और मुदरा राक्षास इसके जानकारी मिलती है दैन उसक सब्सक्राइब कर देता हूं कि विशागदत की दो बुख है मुदरा राक्षा तो देवी चंद्र गुपतम नोट कर सकते हैं आप इसको ठीक है उसके बाद अभिज्यान सब्सक्राइब कालिदास की पुस्तक है और नौरतनों में सबसे प्रसिद्ध नौरतन में से जो व् सब्सक्राइब तो यह याद रखना है हुए उसके बाद है समुद्र गुप्त का प्रयाक प्रसस्ति समुद्रकूप्त भण विशवीजयता को आप इसे राजा हुए हुआ विश्विजय का स्वप ने देखा और बहुत सारे छेत्र को विजित भी किया और सिफ चिक अंदर नहीं रहा है इस प्रकार से आद रखना है ठीक है पॉजिटीव पे चलना है चंद्रगुप्त का भीतरी स्थम्लेक ठीक है विदेशी यात्रा कौन-कौन किया है फायान किया अब यह जो है राजा लोग का सिक्वेंस है यहां कि जितने भी राजा हुए उनके सिक्वेंस है जिसको यहां क्लियर करना है कि क्या-क्या आज पढ़ना है देन उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक में उसको आगे का पढ़ना है तो आज याद रखिएगा कि यह वाला जो है ठीक है उसके बाद है घटोतकच घटोतगच को आपका प्रशाशन मिला अगर वास्तविक संस्थापक बोले जाएगा तो चंद्र गुप्त प्रथम जिसने की व्यापक रूप से जो है समराज्य का विस्तार किया और आपका गुप्त समराज्य को प्रसिद्धिक किया सा सामंती व्यवस्था का अगर विकास देखा जाया तो आपका गुप्त काल में हुआ था कैसे कि सामंती व्यवस्था से साथ वहनों ने जो है उद्धान ज्यादा उनके प्रती बढ़ गया था इसी वजह से जो है आपका अगर आराम से समझा जाए नॉर्मल असान भासा में साथ वहन वाले लोग नहीं समाल पाए और गुप्त काल वाले लोग उसको सिस्टमेटिक प्रशाशन अपना चलाने लेकिन याद रखिए का केंद्र की प्रशाशन नहीं था इनका गुप्तों का गुप्तों का जो है छेतरी प्रशाशन रहा है जो कि सामंतों द्वारा चल तो इस प्रकार से याद रखना है तो आज जी से पढ़ना है आगे स्टार्ट करते हम चंद्रगुप्त प्रथम श्रीगुप्त जो है वास्तविक्स अस्थापक रहे हैं उतना प्रभूत वह नहीं ही रहा उनका फिर घटोत कक्ष के पूत्र पंद्र प्रथम उसके बारे में राज्य भी सेख तीन स्वे में हुआ और इसी समय ही जो है आपका गुप्त समवंध प्रारंभ किया इन्हों ने इससे पहले हमने पढ़ा था कि विक्रम समवंध के बारे में जो कि 57 BC में स्टार्ट हुआ ठीक है आईसापूरु में स्टार्ट हुआ देन उसके बाद कनिश के सासन काल में जो कि एक कुसान सासक था और बहुत धर्म धारन किया था ठीक है तो चौथी बहुत संगीती कराए थी तो 319-320 इसवी से याद रखना है यहां से प्रसन हमेशा पूछा जाता है ठीक है तो इस प्रकार से आद रखना है आगे बढ़ें आई आगे बढ़ते के द्वारा बहुत सारे छेत्रों को विजित किया उसकी संग्या जो है आपका समुद्रगुप्त से दिया जाता है ठीक है और हमारे यहां वाले लोग को दे देना चाहिए नेपोलियन को कि समुद्रगुप्त की संग्या ठीक है तो ऐसे किसी संग्या लेके नहीं चलना चा इसे धर्णी बद्य के रूप में जाना जाता है धर्णी बद्य से ताथ पर है धर्ती को चारो तरफ से बांधने वाला ठीक है प्रियाद रखना है वास्तविक लक्ष था इसका धर्णी बद्ध पृति धारन की और बहुत सरी उपाधी आगे में मिलेगा आपको देखने को विश विजय का स्वप ने देखा था दक्षिण विजय अभियान के दौरान तीन नीतियां चलाई थी इसने समुद्र गुप्त ने अब कोन सा था ग्रहन मोख्ष और अनुग्रह पहले ग्रहन करता था और छोड़ देता था प्रशासन जो है टेक्स दो भई टेक्स लेता अनुग्रह मतलब की सबसे जवाब मांगते रहता था इस प्रकार से सेंस लगा सकते हैं एकदम डिटेलिंग में नहीं जाएंगे इतिहासकार नहीं बनना है लेकिन याद रखना है ग्रहन मोख्ष और अनुग्रह ये तीन नीति के तहत जो है आपका समुद्र गुप्त ने समुद्र कैसे हुए जो जो जोग्राफिका क्लास नहीं देखाया वो देखे जाके ठीक है कौन सतीन समुद्र सर चोटा से नक्षा बना देता हूं यह सिक्की मों गया तृपूरा मिजुरं मों हो गया अपने से इसी मैपिंग करकर कर बनाया करो यह वाला हो गया आपका बे रखना है ठीक आगे बढ़ते आईए फिर उसके बाद आते हैं राम गुप्त राम गुप्त एक प्रकार से अभागा के रूप में प्रसिद्व मतलब सामने आया इसमें बहुत सारे मदबेद है लेकिन एक बुक आती है जिसका नाम है देवी चंद्रगुप्तम जिसे लिखा किसने है विशाक दत्य ने लिखा है और इसमें जो है इनकी बीवी देवी के बारे में चर्चा है जिसका विवह इंड़ दड़े किसके साथ हो जाता है इसके बाद आने वाले सासक चंद्रगुप्त दिती विक्रम आदित्य के साथ और वो एक प्रतापी शासक के के बारे में जानेंगे कि समुद्रगुप्त के बाद प्रशाशन किसे मिला राम गुप्त को मिला उत्रदिकारी था पत्नी की रक्षा करने में असफल रहा बहुत सारे मद्वेद है लेकिन विशाक दत के देवी चंद्रगुप्तम में कहा जाता है कि यह असफल रहे अभी नहीं पसंद आई होंगी उनको पढ़ी लिखी थी बहुत मतलब आपका बात चीत नहीं किये होंगे साधी के पहले अच्छे से ठीक है स्वरी चमा चाहूंगा तो यह याद रखना है ठीक राम गुप्त से प्रस्न पूछता है क्या विशाग्दत कित देवी चंद्रगुप् प्रथम ने 319 BC में ठीक बीसी में एडी में देन उसके बाद आता है भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है तो भारत का नेपोलियन कहा जाता है समुद्र गुप्त को कहा गया घिरा है ठीक है आगे बढ़ते हैं चमा चाहूंगा अज थोड़ा घला थोड़ा खराब है प्र अगला है इलहाबाद का असोक तो परम भागवत हो गया धर्णी बद्ध हो गया और आपका बहुत सारी उपाधिया देखने को मिलेगा इलहाबाद का सोक इस्तम किसके सासन के बारे में सूचना प्रदान करता है सारी चीज़े हैं इसमें इसलिए बोर रहाँ आगे में मिल तो प्रसन इस प्रकार से गुमा के पूछा जा सकता है समुद्रगुप्त के प्रयाक प्रसस्ति जो की हरी सेंड द्वारा लिखा गया है उससे ही समुद्रगुप्ती सारी जानकारी मिलती है ठीक है तो इस प्रकार से भी प्रयाक प्रसस्ति को गुमा के पूछा जा सकते है ठीक आगे बढ़ते हैं प्रसना हमारा प्रयाग प्रसस्ति किसके सैन्य अभियान के बारे में जानकारी देती है देन उसका ही भाई है तो किसके जानकारी मिलती है तो किसके द्वारा कृत है समुद्रुगुप्त के बारे में जानकारी मिलती है किसके द्वारा लिखी गई है तो आपका हरी स्रेंट दौरा, ठीक है? आगे बढ़ते हैं ये समद्रगुप्त के प्रयाग प्रसस्ति में कोसल के सासक का क्या नाम था? ठीक है, ओके कोसल के सासक का नाम क्या था? इसमें कुछ मिस्टेक है कोसल चंद्रगुप्त प्रथम, समद्रगुप्त, कुमार गुप् क्या होगा औनसर इसका महेंद्र नाम ठाख ठीक है कोश अ मतलब की आपका उत्तर परदेश के निचे वाला proud , 36 राघ का उत्तरी भाग उ ठ्वश्च चु में उत्तर पुर्वी भाग तो महेंद्र नाम था यहाँ जो है ओपसें नहीं दी है चमा यूँ इस कोई सी कु widely it तो याद रखना आगे बढ़ता है कि महेंद्र सही होगा उसका अंसर प्रसन कमाग साथ है समुद्रुप्त के प्रयाक प्रसस्ति वाले इस्तंभ पर निमलिखित में से किसका लेख मिलता है तो याद रखिएगा जहां भी अपवादित इस प्रकार से प्रसने दिया जाया और मुगल सासकों का अगर नाम जिक्र होता है तो जहांगीर आंसर लेना है ठीक है अगबर कहीं मिलेगा वो भी आपका अगबर वाले अगबर बोलता है अच्छी तरह से उसे जाके देखें य लेकिन जहांगीर आंसर लेना है इसका ठीक है आगे बढ़ते हैं यह लोग को हमेशा इधर से उधर टोपरा उभिलेक को भी उठाके लेके आ गए तो वो जो है करते थे इधर उधर काम नहीं रहता था पहले इधर लाओ उधर करो करते रहते थे ठीक है फिर उसके बाद है देखो यह भी प्रिधिविया प्रतम समुद्र गुपत ही लगाया हूं ठीक है औरस्म का मांग दर्स है कौन सा राज्वन सोडों के आकर्मंण से के अत्यनत विचलित हुआ याद रखेगा गुपत काल ही हुनों के आकर्मंण हुन इसलिए लेकर आ रहा हुं कि आगे मैं पढ़ेंगे कुमार इसकंद गुप्त'D के já उनको भगाया इसकंद रखने है तो निम्लिखित कथन पड़ी है ठीक है पड़ते हैं हरिसेन सम्ध्रुगुप्त के दरवार का प्रसित पढ़ि था बिल्कुल सही है उसने देवीचंद्र को रुपतम महा काभी लिखा बिल्कुल गय है वैब Military अ क्राथ ने लिखा है वहाहा प्रयाग प्रसस्ती का भी चहिता है ओके सही है देन उसके बाद ही कंपोस्ट दा इपिक देवी चंद्र गुप्तम बिल्कुल गलत है इस नॉट कंपोस्ट ठीक है फिर उसके वाज ऑल्सो दा ओथर आफ प्रयाक प्रसस्ति बिल्कुल सही है तो एक और तीन सही होगा इसका अंसर तो इस प्रकार से याद रखना है कव अगला है निमलिकित में से कौन गुपत का गुप्त ओंस का प्रथम साशक था ओके प्रथम साशक ठीक है देख forcément हैं इसके स्मुद्रगुपत ने अपने ग्रहन मोक्षा नग्रह नीति के दौरा अपने अधिन किया था एला अगला है प्रसन क्रमा आंग चऊदा गुप्त वनस के निमलिकित सासाको का करम से लगाए ओके लगा देते हैं भई चंदर गुप्त है समुध्र गुप्त है कुमार गुप्त है है इसकं टॄप को ही तो Sat एकदम सीपिंस से समझ ना है इसको थोड़ा ओपर निचे को सकता है कहीं कि एक दो तीं उत्यर काक एप एक ने तो है इतला कोंबिकेट्ट बना देते हैं लेकिन नहीं है परिच्छा में वही आकलन होता है कि आप जो है आपका दिमाग कितना चलता है पेपर हॉल में तो जितने जल्दी हो से को उतने जल्दी बनाना चाहिए प्रैक्टिस करिए इसलिए बुलता हूं बार-बार निमलिखित कथनों को ध्यानपूर वक दरशीद करते थे उनका प्रशासन नितांत केंद्रीकृत था बिल्कुल गलत है मैंने बताया कि गुप्त शासन को लोगों का केंद्रीकृत शासन नहीं था सामंती वेवस्था द्वारा जो है शासन कराते थे साथ वहां वाले लोग के बाद और इनका सामंती वेवस्था अच्छा चलता था उन्हें भूमिदान की परंपरा का विस्तार किया yes that is right तो वन और थ्री इसका भी आंसर होगा तो वन और थ्री एक दिखा आपका आंसर ठीक है आगे बढ़ते हैं यह इंग्लिश मीडियों माले पढ़ लो भई ठीक है उसके बाद है प्रसम का वांग सोला प्रथम सिक्का ठीक है उसके बाद रहा यह रहा आपका आज का प्रस्ण बिल्कुल सोच और समझ के इसका आंसर देना है गुप्त वन्स ने खालिस्थान अवधी में सासन किया गुप्त डेनेस्टी रूल इन दप्रियेड और प्लैंक इसका आंसर देना है आपको दिस्ट भारत के कुछ भाग को अपने अधीन किया ओके ठीक है तो याद रखिएगा डेरियस प्रथम ने भारत के कुछ भाग को आपका अपने अधीन किया था ठीक है तो यह होगा इसका आंसर इसी के साथ इजाजत चाहूंगा चात्रो जय हिन जय भारत कर दो